आज मैं यहां पे नॉइस के ऊपर में एक वीडियो लेके आया हूँ अग्चुली एक मेरे सब्सक्राइबर ने पूछा था कि वो जो वाच है तो उनके वाच में पीछे के तरफ हमेशा से ऐसे ग्रीन लाइट देख सकते हैं यह जलते रहती है ठीक है अभी तो यह नहीं जलने बर जैसे यहां पे हाथ वगर आती है या फिर इसके नजदीक आते हैं तो यह हमेशा जलना जो है स्टार्ट हो जाती है इसके अलाबा भी आप आप आसे रखे हुए बिए वाच तो मैक्सिमम टाइम पे देखा गया है कि वो बिलिंक करते रहती है तो अग्छुली है क्या आड़ यह क्यूं बिलिंक करती है तो देखे इसके लिए दो फैक्टर यहाँ पे मेशर है इसको आपको आफ करने के यहां पर देखें दो आपको options आएंगे एक cross का और एक टिक का तो आपको cross को उपर tick करना है जो पीछे में green blink करती है वो बंद हो जाएंगे फर्स वन यह हो गया सेगें है कि auto HR जो कि आपके फोन में आपके जो watch में रहती है देखें यह noise की color fit pulse है इसमें क्या करना है कि जैसे ही आप जब home screen पर रहते हैं तो left to right आपको swipe करना है swipe करने के बाद यहां पर 4 options मिलते हैं जो कि first में आपकी heart की options है तो यहां पर यह auto HR on हो गए ठीक है अब इसमें क्या है कि specific time time के बाद यह automatic यहां पर blink करते रहेगी चाहिए आप इसके नजदे का यह ना है तो आप हमेंसा middle में ब्लिंक करते रहती है तो इसको off कैसे करना है left to right आपको swipe करना है and यह heart की आप जो sign देखना है इस पर आपको click कर देना है तो off करने के लिए आपको इसको brown कलर में रखना है तो I hope यह आपको समझ में आया होगा कि कैसे आप auto edge आपको off कर सकते है and इसके recording आपको कुछ भी queries जोते हैं तो आप उचे नेचे comment कर सकते हैं till now thanks for watching video मिलते हैं next videos में कुछ औरने topics के साथ